Hey guys welcome back to my YouTube channel this is Sam और आज के इस वीडियो के अंदर अपन रिव्यू करने वाले हैं Tomb Raider 2013 को। तो अगर आपने Tomb Raider 2013 को नहीं खेला एंड खेलने का प्लान बना रहे हो तो प्लीज वीडियो को पूरी देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैंने Tomb Raider 2013 का हर एक पार्ट कवर किया है। भले वो Gameplay हो, ग्राफिक्स हो या गेम की Storyline हो, हर एक चीज मैंने कवर की है। तो प्लीज वीडियो को पूरी देखना एंड एक भी पार्ट मिस मत कर देना। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं इस गेम को रिव्यू करना। तो चलो यार, सबसे पहले तो अपन बात कर लेते हैं इस गेम की कुछ basic information and Storyline की समरी के बारे में। तो यार जो Tomb Raider 2013 है ना, वो एक action adventure third person game है जो कि 2013 के अंदर रिलीज हुआ था। एंड ये जो गेम है ना गाइस, वो मेन फ्रेंचाइजी के अंदर दसवां गेम है एंड जो Reboot ट्राइलॉजी है ना उसके अंदर पहला गेम है। ये गेम आपको हर एक मेजर प्लेटफॉर्म के ऊपर देखने को मिल जाएगा, भले वो एक्सबॉक्स हो, प्ले स्टेशन हो, विंडोज हो, लिनक्स हो या फिर मैक ओएस हो, हर एक प्लेटफॉर्म के ऊपर ये गेम आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप जहां मन करे वहां पे इस गेम को एंजॉय कर सकते हो। तो यार ये तो हो गई इस गेम की कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं इस गेम की Storyline की समरी के बारे में। तो यार इस गेम के अंदर अपने को स्टोरी दिखाई गई है नूबड़ी लारा क्रॉफ्ट की। अब मैंने नूबड़ी इसलिए बोला क्योंकि यार इस गेम के अंदर जो लारा क्रॉफ्ट है ना, वो इनिशियली बहुत ही ज्यादा मतलब एक बोल सकते हैं ना अनएक्सपीरियंस्ड एक्सप्लोरर है। तो यार होता कुछ ऐसा है कि जो लारा क्रॉफ्ट है ना, वो एक लॉस्ट किंगडम जिसका नाम है येमेटाई, उसकी खोज के लिए येमेटाई आइलैंड की तरफ निकल जाती है अपने क्रू के साथ। बट अनफॉर्चुनेटली इनका जो शिप होता है ना, वो एक स्टॉर्म की वजह से क्रैश हो जाता है। एंड वो जो स्टॉर्म था ना, वो इतना ज्यादा तगड़ा था कि वो शिप के दो टुकड़े कर देता है। एंड दो टुकड़े कर देने का मतलब आप समझ गए होंगे कि जो आधे लोग है ना वो तो इस टुकड़े में रह गए एंड आधे लोग उस टुकड़े में रह गए एंड ऑब्वियसली कुछ लोग मारे भी गए। तो इस इंसिडेंट के बाद जो लारा क्रॉफ्ट है ना, वो अकेली पड़ जाती है। उसके जो फ्रेंड्स वगैरह ये है ना, वो खो जाते हैं उस आइलैंड के ऊपर। तो अब अपनी जो लारा क्रॉफ्ट है ना, उसका गोल ये है कि वो अपने फ्रेंड्स को ढूंढे, आइलैंड को भी एक्सप्लोर करे, साथ ही में जो लॉस्ट किंगडम है ना उसको भी वो ढूंढे। एंड इस एक्सप्लोरेशन के दौरान वो बहुत कुछ नया सीखती है एंड उसको बहुत सारी मुसीबतों का सामना भी करना पड़ता है। तो यार यही है Tomb Raider 2013 की Storyline की समरी। बाकी अगर आपको डीप में जानना है तो आपको इस गेम को खेलना पड़ेगा। तो यार अगर मैं ऑनेस्टली बताऊं तो मुझे इस गेम की Storyline बहुत ही ज्यादा पसंद आई थी एंड मुझे यह भी पसंद आया कि उन्होंने कैसे एक नए Tomb Raider यूनिवर्स को मतलब एस्टेब्लिश किया। मतलब पुराना जो यूनिवर्स था ना वो बिल्कुल डिफरेंट था, ये वाला जो यूनिवर्स है ना ट्रायोलॉजी वाला, वो बिल्कुल डिफरेंट है। तो स्टोरी के मामले में तो गाइज मैं बोलूंगा कि ये गेम बहुत ही ज्यादा वर्थ it है। इवन 2024 के अंदर भी आप इस गेम को खेल सकते हो, क्योंकि इस गेम की जो वॉइस एक्टिंग है, ड्रामा है या जो सिनेमेटिक्स है ना, वो सारे के सारे बढ़िया है एंड आपको बहुत ही ज्यादा एंटरटेन करेंगे। तो यस, अगर आप इस गेम को सिर्फ Storyline के लिए खेलना चाहते हो तो आप डेफिनेटली खेल सकते हो। तो यार ये तो हो गई इस गेम की कुछ basic information and Storyline के समरी के बारे में बातें। अब बात करते हैं इस गेम के Features के बारे में। तो यार जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि जो Tomb Raider 2013 है ना, वो एक third person semi open world game है जिसके अंदर आप येमेटाई आइलैंड को एक्सप्लोर करोगे। एक्सप्लोर करने के साथ साथ आप बहुत सारे साइड क्वेस्ट वगैरह ये भी खेलोगे। साइड क्वेस्ट के साथ साथ आप बहुत सारे जो कलेक्टेबल्स वगैरह ये है ना, लाइक रैलिक्स है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह ये है, वो भी कलेक्ट कर सकते हो। इसी के साथ साथ जो ओपन वर्ल्ड है ना, वहाँ पे बहुत सारी आपको टूम्स वगैरह ये भी देखने को मिलेगी, तो आप उनको भी एक्सप्लोर कर सकते हो। बाकी इस गेम के अंदर आप नई नई स्किल्स वगैरह ये भी अनलॉक कर सकते हो एंड अपने जो वेपन्स या जो गियर्स वगैरह ये है ना, उनको भी नए नए अटैचमेंट्स के साथ, नई नई स्किन्स के साथ अपग्रेड कर सकते हो। एंड अपग्रेड करने के साथ साथ आप लारा क्रॉफ्ट के जो आउटफिट वगैरह ये है ना, वो भी चेंज कर सकते हो। बाकी इस गेम के अंदर आपको मल्टीप्लेयर का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा। मल्टीप्लेयर एक दो साल पहले जब मैंने इस गेम को खेला था ना, तब तो मल्टीप्लेयर काम करता था, बट अब इसका जो मल्टीप्लेयर है ना वो ऑलमोस्ट डेड हो चुका है। एंड वैसे भी इसका जो मल्टीप्लेयर था ना वो इतना कोई खास नहीं था, तो उसके बारे में बात करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। बाकी यार यामाटाई आइलैंड के ऊपर एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए आप फास्ट ट्रेवल को भी यूज ले सकते हो। तो यही कुछ यूजफुल फीचर्स है जो कि आपको गेम के अंदर देखने को मिलेंगे। बाकी चलो अब बात करते हैं कॉम्बैक्ट के बारे में। तो यार ये जो Reboot franchise है ना, उसके अंदर कॉम्बैक्ट सिस्टम को भी अपग्रेड कर दिया गया पुराने गेम्स के कंपेरिजन में। पहले जो कॉम्बैक्ट था ना वो इतना ज्यादा स्मूथ एंड इतना ज्यादा एडिक्टिव नहीं था, लेकिन Tomb Raider 2013 का जो कॉम्बैक्ट सिस्टम है ना गाइस, वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया है। इस गेम का जो कॉम्बैक्ट है ना वो रियलिज्म एंड आर्केड का मिक्स है। मतलब जब आप इस गेम के अंदर गन्स वगैरह ये यूज लोगे ना तो वो चलेगी तो रियलिस्टिकली, लेकिन उनके अंदर रिकॉइल बहुत ही कम है, जो कि मेरी नजर के अंदर ठीक ठाक है, क्योंकि यार ये एक सिंगल प्लेयर गेम है, कोई कॉम्पिटिटिव गेम तो है नहीं, तो आपको इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए। बाकी यार ऑनेस्टली बता रहा हूँ, मुझे इस गेम के Gameplay मैकेनिक्स बहुत ही ज्यादा एडिक्टिव लगते हैं। जब भी मैं इस गेम को इंस्टॉल करता हूँ ना तो मैं एक बार तो इस गेम को कंप्लीट करता ही हूँ एंड मैं फिर से कंप्लीट करने वाला हूँ। एंड I think मैं दसवीं बार इस गेम को कंप्लीट करने वाला हूँ। मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है ये गेम। तो अगर आप इस गेम को सिर्फ Gameplay and Features के लिए खरीदना चाहते हो तो भाई ये गेम बहुत ही ज्यादा वर्थ इट है, इवन 2024 के अंदर भी। तो यार ये तो हो गई Gameplay and Features के बारे में बातें। अब बात करते हैं इस गेम के विजुअल्स के बारे में। तो अगर अपन विजुअल्स की बात करें तो गाइज ये जो गेम है ना वो 2013 के अंदर आया था एंड उस टाइम को अगर अपन कंसिडर करें ना तो ये गेम अभी भी बहुत ही ज्यादा गॉर्जियस लगता है। I know कुछ चीजों के अंदर ये आउटडेटेड हो सकता है, बट इस गेम के जो एनिमेशन है, जो लाइटिंग वगैरह ये है ना, वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया है एंड मुझे तो आज भी पसंद आती है। सबसे ज्यादा बढ़िया मुझे इस गेम के बारे में पता है क्या चीज लगती है? मुझे ये चीज लगती है कि ये गेम बहुत ही ज्यादा स्मूथ चलता है एंड इस गेम के अंदर आपको कोई भी इश्यूज देखने को नहीं मिलेंगे। बाकी अगर मैं बात करूं परफॉर्मेंस की तो गाइज ये जो गेम है ना वो बहुत ही अच्छे से ऑप्टिमाइज किया गया है एंड इस गेम के अंदर आपको कोई भी परफॉर्मेंस से रिलेटेड इश्यूज देखने को नहीं मिलेंगे। बाकी बग्स एंड ग्लिचेज आप लोग एनकाउंटर कर सकते हो क्योंकि यार ये कॉमन चीज है। खैर मैंने तो कोई भी एनकाउंटर नहीं किया बग वगैरह ये, बाकी आप लोग करो या आपने किया हो तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर से बताना। तो यार ये हो गई Gameplay, graphics and Storyline के बारे में बातें। अब अपन बात करते हैं मेरे ओपिनियंस के बारे में। तो यार देखो बात कुछ ऐसी है कि ये गेम ना 2013 के अंदर आया था एंड अपन उस ईयर को कंसिडर करें ना तो भाई ये गेम मुझे बहुत ही ज्यादा परफेक्ट लगता है। इस गेम का जो Gameplay है ना वो भी बहुत ही ज्यादा बैलेंस्ड है, ग्राफिक्स भी काफी अच्छे हैं एंड जो Storyline है ना वो भी बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। तो मेरी नजर के अंदर तो भाई ये गेम एक मास्टरपीस है एंड इसीलिए मैं इस गेम को रेटिंग दूंगा Gameplay के लिए 90%, Storyline के लिए 95% एंड ग्राफिक्स के लिए भी 90%। बाकी आप लोग इस गेम को क्या रेटिंग दोगे प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर से बताना। बाकी एक चीज मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप इस गेम को खरीदना चाहते हो ना, अगर आपने एपिक से क्लेम वगैरह ये नहीं किया तो, तो स्टीम से ही खरीद लेना, क्योंकि वहां पे ये बहुत ही चीप में मिलता है। कभी कभी तो ये गेम 60 से 100 रुपए के बीच में हो जाता है। तो यस, अगर आपने नया वाला tomb raider गेम ट्राई नहीं किया तो आप इस गेम को जरूर से ट्राई करना, बहुत ही ज्यादा एंटरटेनिंग है एंड आपको बहुत ही ज्यादा फन देगा। बाकी अगर आपको ये review video पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना एंड ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलो यार मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।